चलिए, तो फॉर लूप का सिंटैक्स था कि फॉर लिखना है, इनिशियलाइजेशन, इंक्रीमेंट, डिक्रीमेंट, ये सब कंडीशन लगाना होता है। तो जिस तरह से फॉर लूप चलता है ऐसे ही वाइल लूप चलता है। वाइल लूप में भी मतलब कंडीशंस वगैरह दिया जा सकता है। तो हमने लूप फोर करके क्लास बना दिया। अब वाइल लूप का क्या सिंटैक्स होता है मैं आपको बताता हूं। देखिए वाइल लूप का सिंटैक्स होता है कि आप वाइल लिखिए और वाइल लिखने के बाद ओपनिंग क्लोजिंग कर दीजिए, ठीक है, और यहां पे इस, इस करली ब्रेसेस के अंदर बस कंडीशन दे दीजिए। ये वाइल लूप का सिंटैक्स है। अब कंडीशन क्या दोगे, यहाँ increment, decrement, initialization, condition, termination ऐसे नहीं, यहाँ तो कोई वेरिएबल ऐसे बना लेना होता है आपको। से आपने आई बना लिया, आई में वन दे दिया, आपने कह दिया कि भैया अगर आई इज, आई की जो वैल्यू है क्या वो लेस देन है, I is less than, ये ग्रेटर देन आ रहा है क्यों, लेस देन का भी तो साइन है, हाँ है। तो आई अगर लेस देन हो टेन, यानी कि जब तक I is less than ten नहीं हो रहा है तब तक ये चलता रहे, तो बस system dot out dot println में आई को प्रिंट कर दीजिए, चलता रहेगा। लेकिन बात यही है कि सर आपने इंक्रीमेंट किया, डिक्रीमेंट किया नहीं ना, आई की वैल्यू बढ़ेगी नहीं ना, आई की वैल्यू वन है, one is less than ten, हाँ है, तो one is less than ten, हाँ है, वन is less than ten, हाँ है, ठीक है, ये, ये इनफाइनाइट कंडीशन हो गई, तो ये लूप कभी ब्रेक ही नहीं होगा। तो बस यहीं पे आपको क्या कर लेना है, अगर ये हो जाए तो आई की वैल्यू को बढ़ा दो, और जब बढ़ बढ़ के आई की वैल्यू के आप कहाँ पहुंच जाएगी, टेन पहुंच जाएगी, तो वहीं पे लूप क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, और टेन नहीं नाइन में ही ब्रेक हो जाएगा, वन से लेके नाइन तक चलेगा ये। अब वन से लेके नाइन, आपने कहा नहीं नहीं मुझे बिल्कुल चलना है टेन तक, तो यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, इक्वल टू लगाना पड़ेगा, ये लीजिए। तो इसका मतलब अगर ये आपने लिख दिया है तो आप जो टेबल का कोड लिख रहे थे, टेबल का लॉजिक लिख रहे थे, ये, ये पूरा कोड आप अगर यहां से उठा के यहां पे डाल दोगे तो टेबल भी आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पे आप यूजर से इनपुट ले लीजिए और वाइल लूप का यूज करके आप टेबल का प्रोग्राम चला लीजिए। बस आपको यहाँ स्कैनर चलाना पड़ेगा, स्कैनर यहाँ से कॉपी कर लेंगे हम, यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, ये आ गया स्कैनर, हो गया। अब ये टेबल का प्रोग्राम हो गया वाइल लूप के थ्रू। नंबर एंटर करिए फोर, फोर का टेबल आ गया, यानी कि वही टेबल का प्रोग्राम आप कैसे चला पा रहे हो, वाइल लूप के थ्रू चला पा रहे हो। तो वाइल लूप का सिंटैक्स है वाइल, यहाँ पे कंडीशन और नीचे इंक्रीमेंट। बताइए, हम्म, नहीं समझ में आया?
Yes sir.
ठीक है, अगर वाइल लूप को मुझे इनफाइनाइट तक भेजना है तो कैसे भेज सकते हैं? तो वाइल के अंदर ट्रू डाल दीजिए। अगर वाई के वाइल लूप के अंदर ट्रू डाल देंगे, मैंने ऊपर वाले को कमेंट कर दिया, वाइल लूप के अंदर अगर ट्रू डाल देंगे तो ये हमेशा के लिए चलता जाएगा, कभी बंद ही नहीं होगा। System dot out dot println और यहाँ पे डबल डबल कोट के अंदर डाल दीजिए हाय हेलो, कुछ भी लिख दीजिए, अब ये चलता जाएगा। अच्छा, ये हमने स्कैनर ऊपर लिख रखा है ना, तो इसलिए चलता जाएगा। बताइए भाई, तो ये है वाइल लूप और आपका फॉर लूप। अब बात आ जाती है do while loop की। तो जैसे वाइल लूप होता है कि भाई अगर कंडीशन मैच करता है तो वाइल लूप चलेगा, अगर कंडीशन मैच नहीं करता है तो वाइल लूप नहीं चलता है। लेकिन do while इसका बिल्कुल उल्टा है। Do while का मतलब है कंडीशन बाद की चेक हो जाएगी, पहले कंडीशन चेक करा जाएगा, सॉरी पहले कंडीशन बाद में चेक होगी, पहले काम करो। Do do while, do while का मतलब कि काम करते रहो जब तक कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है। कंडीशन कहीं बीच में चला गया तो काम गड़बड़ हो गया। और do while क्या कहता है, वाइल में क्या है, फिर से समझिए मैं क्या बोल रहा हूं, शायद मैंने गलत बोल दिया हो। वाइल में क्या होता है कि अगर वाइल लूप में कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तभी आप काम कर पाओगे, कंडीशन मैच नहीं कर रही है तो काम हो ही नहीं सकता। लेकिन do while का मतलब यह है कि पहले काम कर दो, बाद में कंडीशन देखो कि सही है या गलत है, जो भी है वो बात की बात है। नाम से स्पष्ट है कि do then while, काम तो करो ही करो, बाकी जब तक कंडीशन मैच करती है तब तक, है ना। बोलो भाई। तो I hope आपको, आप I hope आपको समझ में आ गया होगा कि वाइल लूप कब यूज करना चाहिए और फॉर लूप कब यूज करना चाहिए।
Yes sir.
तो जब हमारे पास कंडीशन फाइनाइट हो तो वाइल लूप, मतलब कहने का नंबर ऑफ इटरेशन अगर आपको पता हो तो फॉर लूप, वेरी सॉरी मैं गलत बोल दे रहा हूं, फॉर लूप कब, जब हमें नंबर ऑफ इटरेशन पता हो ठीक है, कंडीशन फाइनाइट हो तो फॉर लूप, और वाइल लूप जब कंडीशन इनफाइनाइट हो, नंबर ऑफ इटरेशन कितने बार हमें चलना है ये हमें पता नहीं हो तो वाइल लूप। और do while loop, do while तो हमने यूज किया नहीं, लेकिन do while किस लिए होता है किसी को पता है? ये देव बता रहे थे कि एंट्री पॉइंट एग्जिट पॉइंट। तो वाइल लूप में क्या होता है कि जैसे ही प्रोग्राम एंटर होता है तुरंत कंडीशन चेक होता है, है ना। तो इसलिए जो वाइल लूप होती है वो एंट्री टाइम पे ही कंडीशन को चेक कर लेती है, इसलिए उसे एंट्री कंट्रोल बोलते हैं। और do while जो होता है एग्जिट कंट्रोल होता है। एग्जिट कंट्रोल का मतलब कंडीशन बाद में चेक होगा, पहले काम हो ही जाएगा। डू मतलब करो, कंडीशन जब तक चलता है तब तक। और ऐसा भी ये कंडीशन मैच करे ना करे तो do while में डू तो एक बार हो ही जाएगा। अगर सेम एग्जाम्पल देखना है तो मैं आपको बताता हूं। देखिए यहां पे मैंने सबको कमेंट कर दिया, इवन ऊपर भी स्कैनर को भी कमेंट कर देते हैं, जरूरत नहीं है ना। अब जैसे यही काम था, इसी को do while से करते हैं। देखिएगा do while का सिंटैक्स क्या होता है, बिल्कुल वाइल से अलग होता है। ये जो चीज आपने लिखा है इसको डाल दीजिए डू में, ठीक है, यहां से वाइल हटा दीजिए कि भाई ये काम करो। क्या करो, system dot out dot println के अंदर यहां पे प्रिंट करो कुछ वैल्यू, मतलब ये वैल्यू प्रिंट करो। कब तक प्रिंट करो, देखो मैंने डू बता दिया कि भाई करो, सॉरी सॉरी सॉरी, do बता दिया कि करना है, लेकिन कब तक करना नहीं बताया। अब यहां लगाएंगे हम while, W H I L E, while. और वाइल में क्या कर दिया हमने, कहा भैया कि जब तक आई की वैल्यू लेस देन नहीं हो जाती है, लेस देन इक्वल टू नहीं हो जाती है, लेस देन इक्वल टेन नहीं हो जाती है, तब तक ये करते रहो बस। और लास्ट में सेमी कॉलन लगा दो। तो वाइल के केस में, वाइल के केस में हम ओपनिंग क्लोजिंग करते हैं वाइल का, लेकिन do while के केस में सेमी कॉलन लगा देते हैं। और लेकिन डू काम करता रहेगा तो आई की वैल्यू तो बढ़ाना है ना, तो उसका कोड कहाँ लिखेंगे, वो आई फिर डू के, do, do के अंदर लिखेंगे आई प्लस प्लस का कोड। ये लीजिए, बस वही सेम चीज हो गई। ये देखो, ये काम करो जब तक कंडीशन मैच करती है। आपने कहा अगर मैं आई की वैल्यू वन रखा हूं और I is less than equal to ten के बगैर हम, हम, हमने, अ, I is greater than equal to लिख देते हैं, तो वाई, तो ये कंडीशन तो फिर सेटिस्फाई नहीं हुआ ना, तो फिर भी नहीं सेटिस्फाई हुआ, कोई बात नहीं, ये वैल्यू एक बार तो चलेगी ही चलेगी।
तो do while में क्या है कि कंडीशन एक बार तो चलती ही चलती है, चाहे कंडीशन मैच हो ना हो, डजेंट मैटर। लेकिन वाइल में क्या है कि नहीं भैया, वाइल में कंडीशन पहले ही चेक हो जाती। कोई दिक्कत? बाकी इसमें भी वैसे ही कंडीशन हम लगा सकते हैं कि अगर ये वैल्यू इसके बराबर हो तो यहाँ से ब्रेक हो जाए ना हो जाए, जो भी है आप लगा सकते हो। तो यही होता है वाइल do while में डिफरेंस। नहीं समझ में आया? क्लियर है एकदम?
क्लियर।
तो लूप तो हमारे हो गए ना, एक वाइल लूप होता है, एक do while होता है और एक फॉर लूप होता है। तीन तरह के हमारे लूप होते हैं। बाकी कंडीशंस होते हैं, या if else switch case for while do while, ये सब कंडीशंस प्रोग्राम में हम लगाते हैं।